हेलो दोस्तों, आज हम लोग जिस प्रश्न पे डिस्कस करने जा रहे हैं इसको कल मैंने पोस्ट किया था और प्रश्न ये है कि E. Sutherland के अनुसार निम्नलिखित में से किसे Saphedposh Apradh कहा जा सकता है। तो आखिर में Saphedposh Apradh किसको हम रखेंगे? चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं, किस कैटेगरी को हम Saphedposh Apradh के अंतर्गत रखेंगे। यहाँ पे आप लोग चारों ऑप्शन देख सकते हैं। सामाजिक अभिजनों द्वारा किए गए अपराध, उद्योग एवं व्यवसाय में घुसखोरी एवं भ्रष्टाचार जैसे अपराध, ऐसे अपराध जिनकी सूचना नहीं हो पाती है और आभ्यासिक अपराधियों द्वारा किए गए अपराध। आप लोगों का जो मेजॉरिटी था आंसर देने का वो था सेकेंड आंसर की करेक्ट है, उद्योग एवं व्यवसाय में घुसखोरी एवं भ्रष्टाचार जैसे अपराध। यहाँ पे ठीक है, हम लोग एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो सकता है। आप सभी को ये पता है कि E. Sutherland जो है इनको हम लोग Saphedposh Apradh के कॉन्सेप्ट के नाम से ही जानते हैं अपने समाजशास्त्र के फील्ड में। अब यहाँ पे हम लोग अगर चारों ऑप्शन को देखें तो जो चौथा ऑप्शन है आभ्यासिक अपराधियों द्वारा किए गए अपराध को हम Saphedposh Apradh कहते ही नहीं हैं। ऐसे अपराध जिनकी सूचना नहीं हो पाती है तो ये भी इस कैटेगरी में नहीं आता है। अब दो ऑप्शन बच जाते हैं, सामाजिक अभिजनों के द्वारा किए गए अपराध या फिर उद्योग एवं व्यवसाय में घुसखोरी एवं भ्रष्टाचार जैसे अपराध। इसको हम लोग समझ लेते हैं। E. Sutherland ने जो Saphedposh Apradh की बात की है तो इन्होंने कहा था कि जो भी इलाइट वर्ग है सोसाइटी में, वो अमेरिका को देख रहे थे, अमेरिका पे अध्ययन कर रहे थे और वो ये देख रहे थे कि जो वहाँ का इलाइट वर्ग है अर्थात अभिजन वर्ग था, अभिजन वर्ग उन्हें कहेंगे जो कि काफ़ी रिच होते हैं सोसाइटी में, उनका काफ़ी इन्फ्लुएंस होता है, प्रभाव होता है, काफ़ी ज़्यादा उनके पास पावर होती है। तो इस प्रकार से वो लोग जो एक बोलेंगे कि हिंसात्मक रूप उसमें नहीं दिखता है अपराध में कि किसी को मार दिया, किसी का इस तरीके से मर्डर कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होता है, बल्कि वो लोग पैसे को जो मनी लॉन्ड्रिंग का काम करते हैं कि पैसे को किस प्रकार से हम वहाँ से ड्रेन कर सकते हैं, या फिर चूँकि हायर पोस्ट होती है काफ़ी ज़्यादा तो उसमें किस प्रकार से वो लोग टैक्सेस को बचा सकें, तो इन सारे जो crimes को करते हैं उनको हम Saphedposh Apradh की कैटेगरी में आता है रखते हैं। Saphedposh Apradh अर्थात white collar crime. यहाँ पे अब दो ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा है कि सामाजिक अभिजनों के द्वारा किया गया अपराध, ये ऑप्शन जो है वो करेक्ट है क्योंकि सामाजिक अभिजनों के द्वारा किया गया अपराध की बात हो रही है। जो सोशल इलाइट वर्ग है, सोशल इलाइट वर्ग अर्थात समाज में जो लोग काफ़ी ज़्यादा रिच हैं, जिनके पास पावर है बहुत ज़्यादा, उन लोगों के द्वारा जो अपराध किए जाते हैं तो उसको हम लोग Saphedposh Apradh कहते हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड में हो, या बिजनेस के फील्ड में हो, या फिर कोई अदर ऑक्यूपेशन हो, गवर्नमेंट बॉडीज़ में हो, या फिर एडमिनिस्ट्रेशन में हो। तो इस तरीके से जो भी काफ़ी हायर पोस्ट पे हैं, जिनका पावर बहुत ज़्यादा है, उनके द्वारा जो टैक्सेस बचाने के लिए या फिर मनी लॉन्ड्रिंग का काम किया जाता है, इस अपराध को इन्होंने white collar crime कहा है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन जो है उद्योग एवं व्यवसाय में घुसखोरी एवं भ्रष्टाचार जैसे अपराध, तो आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा ऑप्शन को ये समझना पड़ेगा कि उद्योग एवं व्यवसाय की यदि बात हो रही है तो यहाँ पे कहीं बहुत बड़े-बड़े उद्योगों की और बहुत बड़े-बड़े व्यवसायों की बात नहीं हो रही है, बल्कि एक कॉमन उद्योग एवं व्यवसाय में घुसखोरी जैसे और भ्रष्टाचार जैसे अपराध हैं, तो इनको हम उन कैटेगरी में नहीं रख सकते हैं। जबकि अगर सामाजिक अभिजनों की बात हो गई, सोशल इलाइट वर्क की बात हो रही है, तो ये अपने आप अंडरस्टूड है कि इनके द्वारा जो Crime किया जाता है, E. Sutherland ने उसी को white collar crime कहा था। तो उम्मीद है कि अभी आप लोगों का जो डाउट होगा इस क्वेश्चन से संबंधित कि आखिर में इसका आंसर पहला कैसे सही है, तो अभी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब अगर हम लोग क्वेश्चन को डिस्कस कर ही लिए हैं तो जो इससे संबंधित विचारक हैं और उनका क्या थोड़ा योगदान है उसको हम लोग जस्ट ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं। कभी हम लोग जब E. Sutherland को डिटेल में पढ़ेंगे तो डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट आज हम लोग इनको एक ब्रीफ डिस्कशन ले लेते हैं कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सम फैक्ट्स इसमें आप लोगों को मिलेंगे। यहाँ पे आप लोगों को एडविन एस Sutherland दिख रहे हैं। एडविन एस Sutherland का ये इमेज है और यहाँ पे इनके बारे में कुछ ब्रीफ एक इंट्रोडक्शन दिया गया है, इसको मैं आप लोगों को समझा देती हूँ, आप लोग चाहिए तो नोट डाउन कर लीजिएगा। एडविन हार्डिंग Sutherland जो है, इनका टाइमलाइन अगर देखा जाए तो जीवन काल जो है वो 13 अगस्त अठारह सौ तिरासी से 11 अक्टूबर 1950 तक का है। यह एक अमेरिकन सोशोलॉजिस्ट थे, तो ये अमेरिकन समाजशास्त्री हैं। He is considered one of the most influential criminologist of the 20th century. तो 20वीं शताब्दी के, या आप लोग ध्यान रखिएगा कि 20वीं शताब्दी के सबसे ज़्यादा प्रभावी अगर बोलें कि या जो सबसे ज़्यादा प्रभावी विचारक रहे हैं या क्रिमिनोलॉजिस्ट रहे हैं, वो उन लोगों में एक नाम इनका भी आता है, Sutherland का। He was a sociologist of symbolic interactionist school of thought. तो ये जो हैं प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के स्कूल से बिलोंग करते हैं, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। हो सकता है एग्जाम में पूछ दिया जाए कि जो Sutherland है वो किस स्कूल से बिलोंग करते हैं, तो ये प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का जो विचारधारा है उस स्कूल से बिलोंग करते हैं। और ये शिकागो से चूँकि इन्होंने पढ़ा है, इनका जो जीवन काल बीता है वो अमेरिका में बीता है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये एक अमेरिकन समाजशास्त्री हैं।
And he is best known for defining white collar crime. तो इन्होंने जो Saphedposh Apradh का कॉन्सेप्ट दिया है इसके लिए जाना जाता है। और एक कॉन्सेप्ट है डिफरेंशियल एसोसिएशन, इसके नाम से भी ये जाने जाते हैं। तो ये आप लोग जरूर से याद रखिएगा। ये इन्होंने Crime एंड डिलिक्वेंसी पे एक जनरल थ्योरी दी थी। तो आप लोगों को कुछ नहीं याद रखना है, जस्ट याद रखिए कि आप लोग नोट्स जैसे बना रहे हैं तो आप लोग बस ये बनाइए कि Sutherland अठारह सौ तिरासी से 1950, अमेरिकन समाजशास्त्री, ये आप लोग लिख सकते हैं प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की विचारधारा से संबंधित हैं ये, और इनको जो जाना जाता है वो White Collar Crime और डिफरेंशियल एसोसिएशन के कॉन्सेप्ट के उस रेफरेंस में जाना जाता है। यहाँ पे इनकी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो इन्होंने प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी लिखा है, ये बुक आप लोगों को दिख सकती है, प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी, यह आप लोग जरूर याद रखिएगा, इनकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक। दूसरी बुक आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है, ये भी बुक मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी, ट्वेंटी थाउजेंड होमलेस मेन, अर्थात जो बेघर लोग थे, ट्वेंटी थाउजेंड बीस हज़ार बेघर लोग जो हैं उन पे इन्होंने बुक लिखी है। और ये बुक जो है a study of unemployed men in the Chicago shelters, तो जो झुग्गियों में रहते हैं, शिकागो की झुग्गियों में जो लोग रहते थे, अनएम्प्लॉयड जो बेरोजगार लोग रहते थे, उन्हीं पे इनका ये एक स्टडी है, twenty thousand homeless man. Sir ये Sutherland का जो एक और बुक है द प्रोफेशनल थीफ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये बुक है द प्रोफेशनल थीफ, मैंने इसको मेंशन भी कर दिया है। और ये सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बुक जो है White Collar Crime, जिसपे इन्होंने कॉन्सेप्ट ही दिया है। Sutherland की एक और बुक आप लोगों को देखने के मिलेगी कि diffusion of sexual psychopath laws, तो ये बुक आप लोग जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये थोड़ी डिफरेंट बुक है कि आखिर में ये बुक किसकी है। White Collar Crime यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मेंशन है। तो दोस्तों ये E. Sutherland से संबंधित कुछ फैक्ट्स भी थे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, और साथ ही आप लोगों का उम्मीद है कि क्वेश्चन से रिलेटेड जो डाउट रहा होगा वो भी क्लियर हो गया होगा। धन्यवाद।